खबर मध्यप्रदेश के गवालियर से है जहां डियारपी लाइन स्थित सरकारी स्कूल में छात्रों को दिये जाने वाले मध्यान भोजन में अन्यमितिता देखने को मिली है जी हां मध्यान भोजन की जो गुडवत्ता है यानि क्वालिटी के अगर हम बात करें तो आप रिपोर्ट में जानिए कि भोजन का प्रबंदन किस तरह से किया जा रहा है और इस मामले में छात्रों का क्या कहना है और मामले में करवाई की गई है या नहीं देखिए ये रिप मध्यान भोजन में अन्य मितता मैन्यू के हिसाब से नहीं दिया जा रहा खाना छात्रों की स्वास्ते से खिलवा आखिर कौन से मितार बता दे कि यहां सरकारी स्कूल में सरकार ने हर ठेकेदार को भोजन मैन्यू दिया है मैन्यू में साफ लिखा है कि किस दिन कौन से दिक्षित द्वारा खिच्डी में घटिया गुडवत्ता वाले चावल और मूंग दाल का उप्योग किया जा रहा है। उन्हें बासी सब्जी परोसी जाती है। सुन ये चात्रों की बात। सब्सक्राइब में जाती है। आप तो मेडिल क्लास कि भाप और आल कैसी आती है तर सटय जाती है और और अलुली सब्य यहाँ पतली यहाँ गाड़ी आती है अर किषटी जरी ज़िए है और दी seconds यह मामला कई छातरों के सिहत से जुड़ा हुआ है आखिर यह मनमानी कब तक चलेगी और अगर छातरों की सिहत खराब होती है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा देखिए रिपोर्ट में कि इसे लेकर स्कूल परचारे का क्या कहना है तो उन्होंने कुछ बताया हम तो रोटी वारे में थोड़ी वारे में ग्रीव सक्की वारे में तो थोड़ा बताएं कि क्या आपने कि इसके विए निजिने के अंसारी आता लेकिन बच्चोंने dalla स्टेट्मेंट डिया था कि जो जाती हो जा जब्रों को अंसार 16LE को फूरी आ त्युक्रीará थी वह थोड़ी मोटी रहती है तो इसके लिए मैंने मनलब जो है संबन देता है जुला पंचा स्यू को सुपरवाईयर को बताया था अवगत कराया था और भोजन आता है पृति दिन भोजन की क्वालिटी थोड़ ठीक होना चाहिए अभी क्वालिटी तरही है सब्सक्राइब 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 जो सब्जिया है महनु के अनसार क्राप्त होती हैं कि सर्व आपको जानकर यह विद्ए कहा जाता है विद्ए लेकिन ने खिऑनी अपने डाल तो है लेकिन फ़ड़ा पतली है इतना ही नहीं ग्वालियर समवादाता ने इस मामले की जानकारी कैबिनेट मंत्री प्रद्यूमन सिंग तो मंत्री ने तुरंत स्कूल में जाकर और चक निविक्षन किया इस दोरान मिली हुई सभी जानकारी सच साबित हुई तस्वीर में आप देख सकते हैं कि मंत्री प्रद्यूमन सिंग खुद मध्यान भोजन की क्वालिटी जानने पहुचे कि आखिर चात्रों को किस तरह का भोजन दिया जा रहा है वही जब मंत्री ने भी ये जाना कि वाकई खाने की क्वालिटी ठीक नहीं है तो उन्होंने तुरंत CEO को फोन किया और मामले को लेकर कारवाई की बात कही लेकिन ना तो ग्वालियर जिला पंच्वायत CEO और ना ही कलेक्टर ने अब तक इस मामले में आक्शन लिया अब देखना ये हुगा कि छात्रों के स्वास्त किसा कब तक खिलवार किया जाता रहेगा ग्वालियर से समवधाता योगेश बिसावया की ग्राउंड रिपोर्ट